सब्सक्राइब कीजिए caring you online Hindi channel को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन इसी तरह की हेल्थ और ब्यूटी टिप्स रेगुलर बेसिस पर देखने के लिए। कुछ दिन पहले मैंने आप सभी के साथ एक गोंद जेल वाली एंटी एजिंग remedy शेयर की थी, लेकिन उस remedy में मैंने मेंशन किया था कि इसको जिनकी स्किन ड्राई है या फिर सेंसिटिव है वो लोग यूज़ ना करें। और इसके बाद मेरे पास कई सारे क्वेश्चंस आए थे कि जिनकी स्किन ड्राई है और सेंसिटिव है तो वो लोग अपनी स्किन पर क्या यूज़ करें, कोई ऐसी एंटी एजिंग remedy हो जो कि ड्राई स्किन वाले भी इजीली यूज़ कर पाएँ। और साथ ही गोंद जेल के लिए भी काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी कि उनको इसके काफ़ी अच्छे Result मिल रहे हैं, तो कुछ और कॉम्बिनेशन में अगर इससे remedy बन सकती हैं तो वो भी मैं बताऊं। तो इन दोनों ही क्वेश्चंस का आंसर आज मैं देने वाली हूँ और बताने वाली हूँ एक ऐसी अमेजिंग एंटी एजिंग remedy जो सभी स्किन टाइप के लोग, चाहे आपकी स्किन ड्राई हो, सेंसिटिव हो, ऑयली हो, कॉम्बिनेशन हो, कोई भी टाइप आपकी स्किन का हो, आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं और इसके इतने अच्छे एंटी एजिंग इफ़ेक्ट आपको मिलने वाले हैं। चाहे उम्र के साथ आपकी त्वचा ढीली हो गई हो, लूज़ हो गई हो, उस पर झुर्रियाँ दिखना शुरू हो गई हो, फाइन लाइंस आपकी स्किन पर दिख रहे हो या फिर त्वचा पर पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम हो, कोई भी प्रॉब्लम आपकी त्वचा पर हो, ये remedy बहुत अच्छे Result आपकी स्किन पर दिखाने वाली है। एक बहुत अच्छा Glowing चेहरा इस remedy को लगाने के बाद आपको मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं इस remedy को बनाना। और जो सबसे पहली चीज़ मैं इस remedy में ले रही हूँ वो है Rice Flour या चावल का आटा। और हम सभी जानते हैं कि चावल का आटा एक one of the best anti ageing ingredient माना जाता है। स्पेशली हम जब बात करते हैं कोरियन skin care की, और कोरियंस की स्किन अपनी Glowing स्किन के लिए, अपनी टाइट स्किन के लिए जानी जाती है। और उसका रीज़न ये है कि वो चावल का आटा बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं अलग-अलग तरह से अपनी skin care रेमेडीज़ में, क्योंकि इसके एंटी एजिंग इफ़ेक्ट बाकी बहुत अच्छे हैं और ये आपकी स्किन को ख़ास तौर पर टाइट करने में और Glowing बनाने में बहुत ज़्यादा अच्छे इफ़ेक्ट दिखाता है। तो पहला इंग्रेडिएंट हुआ हमारा Rice Flour. जो दूसरी चीज़ मैं इस remedy में ले रही हूँ वो है अखरोट या वॉलनट। और वॉलनट भी फुल ऑफ विटामिन ई होती है, इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है और इसमें कई सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और ये सभी चीज़ें मिलकर इसको एक बहुत अच्छा एंटी एजिंग इंग्रेडिएंट बनाती है। आपकी स्किन पर ग्लो लाती है, आपके चेहरे का पिगमेंटेशन खत्म करने में अखरोट बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है, बादाम से भी ज़्यादा इफेक्टिव अखरोट होती है। इसलिए इस remedy में मैं ले रही हूँ अखरोट। जो अगली चीज़ मैं ले रही हूँ वो है Aloe vera gel. और Aloe vera gel हम सभी जानते हैं कि फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स होता है, इसमें विटामिन ई होता है जो कि one of the best anti ageing ingredient माना जाता है। इसमें नेचुरली हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इसलिए चेहरे पर अगर पिगमेंटेशन है, अगर उम्र के साथ हार्मोनल चेंजेस की वजह से आपके चेहरे पर पिंपल्स हो रहे हैं, तो उनको ठीक करने में, आपकी त्वचा को अंदर से नमी देने में ये बहुत ज़्यादा अच्छे Result दिखाता है। ख़ासतौर पर जब उम्र बढ़ती है, स्पेशली 30 साल के बाद हमारी त्वचा नमी खोने लगती है और उस नमी खोने की वजह से वो रूखी बेजान सी दिखने लगती है, डल हो जाती है। तो उस डलनेस को ख़त्म करने में ख़ास तौर पर Aloe vera gel बहुत अच्छा Result दिखाता है। तो तीसरा इंग्रेडिएंट हुआ Aloe vera gel. और जो चौथी चीज़ मैं इस remedy में ले रही हूँ, जो हमारी इस remedy का सुपरस्टार है, और वो है gond ka gel. जी बिल्कुल, gond ka gel. gond ka gel मेरा one of the favourite anti ageing ingredient है। वो इसलिए क्योंकि ये 100% नेचुरल होता है और इसके इतने अच्छे एंटी एजिंग इफ़ेक्ट होते हैं जो अच्छे से अच्छे केमिकल भी नहीं दे पाते हैं। इसलिए अगर आप किसी तरह की एंटी एजिंग remedy बना रहे हैं तो उसमें गोंद जेल को यूज़ करने की कोशिश ज़रूर कीजिए। गोंद का जेल आपकी स्किन को टाइट करता है, स्किन लूजनिंग को खत्म करने में बहुत अच्छे इफेक्ट दिखाता है। इसलिए उम्र बढ़ने के साथ जिनके चेहरे पर झुर्रियाँ आ गई हैं, फाइन लाइंस आ गई हैं, उनके लिए गोंद का जेल बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है और इसके बहुत सारे फ़ायदे आपकी स्किन को मिलते हैं। अगली चीज़ मैं इस remedy में ले रही हूँ और वो है सफ़ेद तिल या वाइट तिल। और ये भी इस remedy का दूसरा सबसे अच्छा इंग्रेडिएंट है जो मैं इस remedy में यूज़ करने वाली हूँ। ये भी full of vitamin E, antioxidants, omega three fatty acids होता है। इसका जो नेचुरल ऑयल होता है वो आपकी स्किन को अंदर से इतनी अच्छी नमी देता है, मॉइस्चराइज करता है आपकी स्किन को। और सबसे अच्छी बात ये है कि इसका जो नेचुरल ऑयल है वो ऑयली स्किन वालों के लिए भी बेनिफिशियल होता है। इसलिए आप ये ना सोचें कि अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो तिल आपकी स्किन को और ऑयली बना देगा या फिर ख़राब कर देगा या आपके स्किन पोर्स को ब्लॉक कर देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये एक नेचुरल ऑयल है जो कि आपकी स्किन को सिर्फ और सिर्फ नरिश करेगा और मॉइस्चराइज करेगा। तो ये बात हुई सारे इंग्रेडिएंट की और अब शुरू करते हैं मैं इस remedy को बनाना। और इस remedy को बनाने के लिए तैयारी आपको एक रात पहले शुरू करनी होगी, क्योंकि इसमें यूज़ होने वाला अखरोट और तिल आपको एक रात पहले दूध में भिगो कर रखना होगा। इसलिए एक चम्मच तिल ले लें और लगभग 4 से 5 अखरोट ले लें, दूध में भिगो कर रख दें और पूरी रात इनको भीगा रहने दें। अगली सुबह आपको उस दूध समेत इन दोनों चीज़ों का पेस्ट बनाना है। पेस्ट बहुत बारीक होना चाहिए क्योंकि हम यहाँ पर एक फेस पैक बना रहे हैं और उसके लिए कंसिस्टेंसी जितनी बारीक होगी उतना ज़्यादा अच्छा होगा। तो इन दोनों का पेस्ट बनाने के बाद अब हम शुरू करते हैं इस remedy को बनाना। और इस remedy को बनाने के लिए आपको लेना है लगभग एक चम्मच चावल का आटा, लगभग एक चम्मच अखरोट और तिल का पेस्ट, लगभग एक चम्मच aloe vera gel. Aloe vera gel अगर आप फ्रेश लेते हैं तो वो सबसे ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मैं यहाँ पर रिकमेंड करूँगी कि आप फ्रेश ही यूज़ करें। मार्केट का जितना हो सके अवॉइड करें, लेकिन अगर कोई ऑप्शन नहीं है तो फिर आप मार्केटेड भी एक चम्मच ही ले सकते हैं। अगली चीज़ है gond ka gel, और gond ka gel भी आपको एक चम्मच लेना है। यहाँ बस ये ध्यान रखें कि ये कीकर का गोंद या Babool ka Gond है और इस गोंद का जेल बनता है। ये गोंद कतीरा नहीं है, ये पानी में डालने से फूलता नहीं है, पानी में डालने से इसका जेल बन जाता है। और इसका जेल बनाने के लिए गोंद को हल्का सा दरदरा पीस कर अगर आप गुलाब जल या पानी में भिगोते हैं तो ये पूरी तरह से घुल जाती है और इसका जेल बन जाता है। तो लगभग एक चम्मच जेल मैं इस remedy में मिला रही हूँ। अब ये सारी चीज़ों को आपस में अच्छी तरह से मिलाकर आप एक बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लें। इसको कम से कम पाँच से दस मिनट तक अच्छी तरह से मिलाते रहें, जिससे सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से आपस में मिल जाएं। और इसके बाद आपका पेस्ट बनकर तैयार है, आपकी remedy बनकर तैयार है। अब आपको अपने चेहरे को साफ़ पानी से धोना है, साफ़ करना है और इसके बाद अपने चेहरे और गर्दन पर इस remedy को लगा लें। लगभग आधा घंटे तक आपको इस remedy को अपने चेहरे पर छोड़ना है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो कम समय से शुरुआत करें, पहले थोड़े कम समय के लिए अपनी स्किन पर छोड़ें और फिर धीरे-धीरे समय बढ़ाते जाएं और फिर पूरे आधे घंटे तक जब तक ये पूरी तरह से सूख ना जाए, आपकी स्किन एकदम खिंचने ना लगे, तब तक आपको इसको अपनी स्किन पर लगाए रहना है। जब ये पूरी तरह से सूख जाए तो फिर ठंडे पानी के छींटे मारते हुए, हल्के हल्के हाथों से छुड़ाते हुए इस remedy को अपनी स्किन से निकाल दें और अपना चेहरा ठंडे पानी से धो लें और फिर जो भी मॉइस्चराइज़र और सनस्क्रीन आप यूज़ करते हैं वो अपने चेहरे पर लगा लें। पहले ही यूज से आपको जो इफ़ेक्ट इसके मिलने वाले हैं, जो फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं, वो आप खुद मुझे बताएंगे, मैं आपको नहीं बताऊंगी, क्योंकि जो जादू आपकी स्किन पर होने वाला है वो आप खुद देखिए और खुद उसको विटनेस कीजिए। तो ये थी आज की जादुई remedy, एक मैजिकल पैक। तो ये remedy कैसी लगी आपको, आप मुझे ज़रूर बताइए। कमेंट बॉक्स में अपने फीडबैक शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिए, जिससे कि वो भी इसका फ़ायदा ले पाए। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह की और भी अच्छी अच्छी remedy अभी मेरे चैनल पर आने वाली है और आप उनको ज़रूर देखना चाहेंगे। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में इसी तरह की किसी अच्छी remedy के साथ। तब तक के लिए BYE BYE.